नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशुतोष सिंह और आप देख रहे हैं मेरे इस यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे स्टार हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी के कोरोना कवच पॉलिसी के बारे में। जानेंगे इस पॉलिसी के फीचर्स और एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में। बात करेंगे इस पॉलिसी के ग्रेस पीरियड, वेटिंग पीरियड और टैक्स बेनिफिट के बारे में। तो स्टार हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी के कोरोना कवच पॉलिसी को डिटेल में जानने के लिए इस वीडियो को आखिरी तक देखें। अगर आप पहली बार मेरे इस चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलना, ताकि जब भी मैं नई वीडियो डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि स्टार हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी से इंश्योरेंस लेने पर आपको क्या-क्या एडवांटेजेस मिलती हैं। सबसे पहले एडवांटेज ये है कि इसमें किसी भी तरह की थर्ड पार्टी का कोई रोल नहीं होता। Insured person direct Star Health company में जाकर क्लेम की सेटलमेंट करा सकता है। दूसरी एडवांटेज है कि बिना किसी दिक्कत के और बहुत ही जल्दी यहाँ पर क्लेम की सेटलमेंट कर ली जाती है। और तीसरा एडवांटेज है कि इनके नेटवर्क हॉस्पिटल में आपको कैशलेस हॉस्पिटलाइजेशन का बेनिफिट मिल जाता है। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं स्टार हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी के न्यू लॉन्च किए गए प्लान कोरोना कवच के बारे में। बात करते हैं इसके पॉलिसी टाइप के बारे में। तो कोरोना कवच पॉलिसी इंडिविजुअल व्यक्ति भी ले सकता है और ये पॉलिसी फ्लोटर्स के लिए भी है। यहाँ पर फ्लोटर यानी फैमिली का मतलब है self, spouse, parents and parents in law and dependent children. अब बात करते हैं इस पॉलिसी के एलिजिबिलिटी कंडीशन के बारे में। तो इस पॉलिसी को लेने के लिए मिनिमम एंट्री एज है 18 साल और मैक्सिमम एंट्री एज है 65 साल। और जो डिपेंडेंट बच्चों की उम्र है वो है एक दिन की उम्र के बच्चे से लेकर 25 साल की उम्र तक का बच्चा। अब अगर इस पॉलिसी के मिनिमम सम इंश्योर्ड की बात करें तो वो है पचास हज़ार रुपये और इससे अधिक का यदि आप सम इंश्योर्ड लेते हैं तो आप एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, ढाई लाख, तीन लाख, साढ़े तीन लाख, चार लाख, साढ़े चार लाख और मैक्सिमम सम इंश्योर्ड की जो लिमिट है वो है पाँच लाख रुपए। अब बात करते हैं इसकी पॉलिसी टर्म के बारे में। तो ये पॉलिसी आप साढ़े तीन महीने के टर्म पर, साढ़े छः महीने के टर्म पर और मैक्सिमम साढ़े नौ महीने के टर्म पर ही ले सकते हैं। अब बात करते हैं प्री एक्सेप्टेंस मेडिकल स्क्रीनिंग। तो इस पॉलिसी को लेने से पहले किसी भी तरह के मेडिकल टेस्ट की आवश्यकता नहीं होती। अब जानते हैं कि इस पॉलिसी को लेने के बाद पॉलिसी की कवरेज स्टार्ट होने में कितना वेटिंग पीरियड है। तो इस पॉलिसी के लिए पॉलिसी स्टार्ट होने से पंद्रह दिन तक वेटिंग पीरियड है, यानी पॉलिसी शुरू होने के सोलहवें दिन से आप इस पॉलिसी के बेनिफिट ले सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इस पॉलिसी की कवरेज के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे इस पॉलिसी की बेसिक कवरेज के बारे में। सबसे पहले जो बेसिक कवरेज में पॉइंट आता है वो है हॉस्पिटलाइजेशन कवरेज का। इस पॉलिसी में यदि पॉलिसी होल्डर covid-19 की वजह से हॉस्पिटलाइज होता है तो उस केस में हॉस्पिटल के जो भी खर्चे होंगे वो इस पॉलिसी में कवर हो जाएंगे। और यदि covid-19 के साथ साथ उस व्यक्ति को शुगर, बीपी इस तरह की कोई और भी बीमारी है और उसका ट्रीटमेंट पर भी जो खर्च होगा वो भी इस पॉलिसी में कवर हो जाएगा। इस हॉस्पिटलाइजेशन में रूम के rent, boarding, nursing expense, consultation fees, specialist fees, anaesthesia, blood, oxygen, PPE kit, gloves, mask और इस तरह के जितने भी एक्सपेंस हैं उन सभी का क्लेम इस पॉलिसी में मिल जाता है। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि मिनिमम 24 घंटे का हॉस्पिटलाइजेशन होना अनिवार्य है। नेक्स्ट कवरेज की बात करते हैं तो वो आता है road ambulance charges. Corona Kavach policy में पर हॉस्पिटलाइजेशन आप मैक्सिमम दो हज़ार रुपये तक रोड एम्बुलेंस का क्लेम कर सकते हैं। नेक्स्ट कवरेज जो है वो है होम केयर ट्रीटमेंट एक्सपेंसेस की। होम केयर ट्रीटमेंट में आप मैक्सिमम चौदह दिन तक का ही क्लेम कर सकते हैं। उसके लिए कुछ कंडीशंस हैं। पहली कंडीशन ये है कि डॉक्टर ने इंश्योर्ड पर्सन को घर में ही ट्रीटमेंट करने के लिए एडवाइस किया हो। जब पॉलिसी होल्डर का ट्रीटमेंट घर में चल रहा हो तो उस केस में लगातार हर रोज़ डॉक्टर के द्वारा उसका हेल्थ चेकअप किया जाना अनिवार्य है। तीसरी बात ये ज़रूर ध्यान दें कि जिस व्यक्ति का भी ट्रीटमेंट चल रहा है और जो डॉक्टर उसका ट्रीटमेंट कर रहा है उस ट्रीटमेंट की जितनी भी रिपोर्ट्स हैं वो उस ट्रीटिंग डॉक्टर के द्वारा साइंड की गई हों। चौथी बात ध्यान देने की ये है कि बीमा धारक को डॉक्टर के द्वारा निर्धारित की गई सभी सेवाओं का लाभ उठाने की अनुमति होती है। इस होम केयर ट्रीटमेंट में जितना भी एक्सपेंस होता है उसके लिए कैशलेस और रिम्बर्समेंट की फैसिलिटी मिलती है। इसको आप वेबसाइट पर क्लेम सेटलमेंट पॉलिसी के अंदर चेक कर सकते हैं। और पांचवी बात ध्यान देने की ये है कि यदि होम केयर ट्रीटमेंट के दौरान इंश्योर्ड पर्सन अपना इलाज किसी ऐसी जगह से कराना चाहता है जो कि star health insurance कंपनी के नेटवर्क में नहीं आता है तो भी उसका जो क्लेम होगा वो उस पॉलिसी के दौरान रिम्बर्स करा सकता है, लेकिन उसके लिए उस पॉलिसी होल्डर को पहले से ही कंपनी को इंटीमेशन देनी होगी। अब बात करते हैं इस होम केयर कवरेज के अंदर आपको क्या-क्या benefits मिलते हैं। इस बीमारी को डायग्नोज करने के लिए जो भी खर्च होगा, चाहे वो उसका ट्रीटमेंट आपके घर से हुआ हो या डायग्नोस्टिक सेंटर में, वो इसमें कवर होगा। दूसरा, जितनी भी मेडिसिन्स आपकी रिटर्न में होंगी उनका खर्च भी इस पॉलिसी में कवर होगा। इसमें मेडिकल प्रैक्टिशनर की जो कंसल्टेशन फीस है वो भी कवर हो जाएगी। इसके अलावा मेडिकल स्टाफ के जो नर्सिंग चार्जेस होंगे वो भी इस कवरेज के अंडर कवर हो जाएंगे। जो भी मेडिकल प्रोसीजर होंगे वो पेरेंटल एडमिनिस्ट्रेशन और मेडिसिन तक ही सीमित रहेंगे। इस होम केयर ट्रीटमेंट के अंदर आपके पल्स ऑक्सीमीटर, ऑक्सीजन सिलेंडर और नेबुलाइजर के खर्चे भी कवर हो जाएंगे। नेक्स्ट कवरेज जो है वो है आयुष ट्रीटमेंट, यानी पॉलिसी होल्डर अगर अपना कोविड का इलाज साथ ही साथ कोमॉर्बिड कंडीशंस का भी इलाज आयुष ट्रीटमेंट के अंदर करवा रहा है तो उसका जितना भी खर्च होगा वो उसकी पॉलिसी के सम एश्योर्ड के बराबर पेएबल हो जाएगा। कोमॉर्बिड कंडीशंस मतलब कि व्यक्ति को शुगर, बीपी इस तरह की कोई बीमारी है और वह कोरोना पॉजिटिव हो जाता है तो कोरोना के साथ साथ उसकी इन बीमारियों का भी ट्रीटमेंट इन पॉलिसी के अंडर कवर हो जाता है। नेक्स्ट कवरेज है प्री हॉस्पिटलाइजेशन।
मतलब इस पॉलिसी के दौरान यदि पॉलिसी होल्डर हॉस्पिटलाइज हो जाता है तो हॉस्पिटलाइजेशन के 15 दिन पहले तक का जो भी मेडिकल का खर्च है वो इस पॉलिसी में कवर हो जाएगा। नेक्स्ट कवरेज है पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन की। मतलब हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद 30 दिन तक जो भी मेडिकल के खर्च होंगे वो भी इस पॉलिसी में कवर हो जाएंगे। सभी पॉइंट्स थे बेस कवर के। अब बात करते हैं ऑप्शनल कवरेज की। इसके अंदर आपको जो बेनिफिट मिलता है वो है हॉस्पिटल डेली कैश का बेनिफिट। इसका ये बेनिफिट होता है कि पॉलिसी होल्डर को पर डे हॉस्पिटलाइजेशन कंप्लीट करने पर 0.5% ऑफ सम इंश्योर्ड अमाउंट कैश में मिल जाता है। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि एक पॉलिसी पीरियड के दौरान मैक्सिमम 15 दिन के लिए ही आप हॉस्पिटल डेली कैश बेनिफिट ले सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस पॉलिसी के एक्सक्लूजन्स के बारे में। हम बात करेंगे उन कंडीशंस की जिनमें कंपनी किसी भी तरह का क्लेम नहीं देगी। पहला पॉइंट है इन्वेस्टिगेशन एंड इवैल्यूएशन। यदि पॉलिसी होल्डर अपना कोई भी कोविड से रिलेटेड टेस्ट करवाता है और वह कोविड पॉजिटिव नहीं आता तो उस केस में इस टेस्ट के ऊपर जितना भी खर्च हुआ होगा या जो भी एक्सपेंस उसके मेडिकल के आए होंगे वो इस पॉलिसी में बिल्कुल भी कवर नहीं होंगे। दूसरा पॉइंट है rest cure, rehabilitation and respite care. ऐसा कोई भी मेडिकल एक्सपेंस जिसमें पॉलिसी होल्डर कोविड से रिलेटेड ट्रीटमेंट नहीं ले रहा है लेकिन सिर्फ बेड रेस्ट के लिए कहा गया है, उसका भी कोई भी क्लेम इस पॉलिसी में कवर नहीं होगा। इसमें किसी भी तरह के कस्टोडियल केयर का भी पेमेंट नहीं किया जाएगा। मतलब कि आप अपने घर पर या किसी भी नर्सिंग फैसिलिटी में अपनी पर्सनल केयर के लिए कस्टोडियल केयर ले रहे हैं, जैसे कि उसमें आपका नहाना, कपड़े बदलना या इधर-उधर मूव कराने के लिए किसी भी तरह की नर्सिस का, चाहे वो स्किल्ड हो या नॉन स्किल्ड हो, इस तरह का जो भी एक्सपेंस होगा वो इस पॉलिसी में कवर नहीं होगा। और यदि पॉलिसी होल्डर बहुत ज़्यादा बीमार है जिसके लिए उसको फिजिकल, सोशल, इमोशनल या स्पिरिचुअल सर्विसेज की ज़रूरत पड़ती है, उसके लिए जो भी खर्च होगा वो भी इस पॉलिसी में कवर नहीं होगा। इसका मतलब ये हुआ कि यदि पॉलिसी होल्डर को कोरोना पॉजिटिव पाया गया है और उसके बाद उसकी किसी अन्य बीमारी का ट्रीटमेंट भी उसके साथ चल रहा है तो ही इस पॉलिसी में कवर होगा, अदरवाइज चाहे कितनी भी बड़ी बीमारी हो वो इस पॉलिसी में कवर नहीं होगी। तीसरी बात जो इसमें ध्यान देने वाली है वो है डाइटरी सप्लीमेंट्स। यदि कोरोना कवर पॉलिसी लेने के बाद कोई भी व्यक्ति हॉस्पिटलाइज हो रहा है या होम केयर ट्रीटमेंट ले रहा है और उसने किसी भी तरह की ऐसी दवाई या कोई भी डाइटरी सप्लीमेंट लिया है जो कि डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब नहीं किया है, तो उसका जो भी खर्च होगा वो इस पॉलिसी में कवर नहीं होगा। चौथा पॉइंट है अनप्रूवन ट्रीटमेंट्स का जो भी एक्सपेंस होगा वो इस पॉलिसी में कवर नहीं होगा। अनप्रूवन ट्रीटमेंट्स वो ट्रीटमेंट्स होते हैं जिसमें आपके पास किसी भी बीमारी की गंभीरता को दिखाने के लिए मेडिकल डॉक्यूमेंटेशन में कुछ कमी होती है, यानी कि वो पर्टिकुलर मेडिकल डॉक्यूमेंट्स उतने सिग्निफिकेंट नहीं होते कि वो उस बीमारी की इफेक्टिवनेस को बता सकें।
फिर भी यदि कोई ट्रीटमेंट गवर्नमेंट के द्वारा ऑथराइज्ड होता है और वो कोविड से रिलेटेड बताया जाता है तो उसका क्लेम इस पॉलिसी में कवर हो जाएगा। पांचवा पॉइंट ये है कि पॉलिसी स्टार्ट होने की डेट से पहले यदि कोविड से रिलेटेड किसी भी तरह का क्लेम आया है तो वो भी इस पॉलिसी में कवर नहीं होगा। छठी बात ध्यान रखने की ये है कि कोई भी डे केयर ट्रीटमेंट या ओपीडी ट्रीटमेंट का एक्सपेंस इस पॉलिसी में कवर नहीं होगा। सातवीं बात ध्यान देने की ये है कि किसी भी तरह का डायग्नोस या ट्रीटमेंट अगर भारत की भौगोलिक सीमाओं के बाहर किया गया है तो उसका एक्सपेंस इस पॉलिसी में कवर नहीं होगा। आठवीं बात ध्यान देने की ये है कि कोई भी कोविड से रिलेटेड ट्रीटमेंट अगर अनऑथराइज्ड सेंटर पे किया गया है, यानी कि जो कि गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूव नहीं है, तो वहाँ का जो भी एक्सपेंस होगा वो इस पॉलिसी में कवर नहीं होगा। और आखिरी बात जो इसमें ध्यान देने की ये है कि यदि इंश्योर्ड पर्सन भारत के बाहर किसी ऐसी कंट्री में ट्रैवल कर रहा है जिसके लिए इंडियन गवर्नमेंट ने रिस्ट्रिक्शंस लगाई हों, तो उस केस में पॉलिसी की सारी कवरेज सीज हो जाएंगी। अब बात करते हैं इस पॉलिसी के रिन्यूअल्स की। तो इस पॉलिसी को लेने के बाद इस पॉलिसी में किसी भी तरह के रिन्यूअल की फैसिलिटी नहीं मिलती। फ्री लुक पीरियड, इस पॉलिसी में किसी भी तरह का फ्री लुक पीरियड भी नहीं मिलता। टैक्स बेनिफिट, इस कोरोना कवच पॉलिसी को लेने के लिए आप जो भी प्रीमियम पे करते हैं, यदि वो कैश के अलावा किसी और माध्यम से किया गया है तो वो इनकम टैक्स के सेक्शन 80D के अंदर आता है और टैक्स में रिलैक्सेशन लेने के लिए एलिजिबल होता है। Discount for health care workers, इस पॉलिसी के अंदर एक स्पेशल डिस्काउंट की स्कीम भी है। यदि कोई व्यक्ति हेल्थ केयर वर्कर है, यानी कि वो हॉस्पिटल में लगा हुआ है, चाहे वो नर्स है या डॉक्टर है या किसी भी तरह का मेडिकल स्टाफ है, तो ये वो अगर ये इस पॉलिसी को लेता है तो उसको पाँच परसेंट का डिस्काउंट प्रीमियम पर मिल जाता है। इस पॉलिसी को यदि फ्लोटर्स के लिए लिया जाता है तो उसके लिए भी डिस्काउंट की फैसिलिटी मिल जाती है। आप इस चार्ट में देख सकते हैं कि इस चार्ट में दिखाया गया है कि यदि पॉलिसी फ्लोटर्स के लिए ली गई है तो जो पहला मेंबर होगा उसको किसी तरह का डिस्काउंट नहीं मिलेगा, दूसरा मेंबर होगा उसको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, तीसरे मेंबर के लिए तीस परसेंट का डिस्काउंट रहेगा, चौथे मेंबर और उससे ज़्यादा जितने भी मेंबर होंगे उनके पॉलिसी के प्रीमियम पर चालीस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। आइए अब एक नज़र इस पॉलिसी के प्रीमियम चार्ट पर भी डाल लेते हैं। आप इस टेबल में देख सकते हैं कि इस पॉलिसी के बेस कवर के लिए आपकी पॉलिसी के सम अश्योर्ड के अकॉर्डिंग और आपकी एज के अकॉर्डिंग जो भी आप पॉलिसी टर्म सेलेक्ट करते हैं उसमें आपको कितना प्रीमियम देना होगा वो आप इस चार्ट में देख सकते हैं। और यदि आप इस पॉलिसी को ऑप्शनल कवर के साथ लेते हैं तब आपकी पॉलिसी का जो प्रीमियम होगा वो आप इस चार्ट में देख सकते हैं।
आइए अब इस पॉलिसी के प्रीमियम का इलिस्ट्रेशन देख लेते हैं, यानी कि इस पॉलिसी को एक एग्जाम्पल के साथ समझ लेते हैं। यहाँ पर आप इस टेबल में देख सकते हैं कि ये पॉलिसी फ्लोटर्स के लिए ली गई है और इस पॉलिसी का सम अश्योर्ड पचास हज़ार रुपये है। इसकी पॉलिसी का जो पीरियड है वो साढ़े तीन मंथ का है और जो फैमिली साइज़ है वो है दो एडल्ट प्लस दो चाइल्ड। यहाँ पर दोनों एडल्ट्स की एज छियालीस साल और तरतालीस साल है और दोनों चिल्ड्रन की उम्र 10 साल और 5 साल है। अब हम देखते हैं कि इस पॉलिसी को जब बेस कवर के साथ लिया जाएगा तो कितना प्रीमियम बनेगा। जो पहला मेंबर है जिसकी उम्र छियालीस साल है उसके लिए इस पॉलिसी का प्रीमियम रहेगा चार सौ बीस रुपये। दूसरे, तीसरे और चौथे मेंबर के लिए इस पॉलिसी का प्रीमियम तीन सौ पचास रुपये रहेगा। आपने देखा कि ये पॉलिसी हमने फ्लोटर के लिए ली है और फ्लोटर के केस में इस पॉलिसी में एक डिस्काउंट भी दिया जाता है। वो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि फर्स्ट मेंबर के लिए वो जीरो परसेंट है, दूसरे मेंबर के लिए ट्वेंटी परसेंट, तीसरे मेंबर के लिए थर्टी परसेंट और चौथे मेंबर के लिए फोर्टी परसेंट। तो डिस्काउंट लगाने के बाद जो प्रीमियम बनेगा वो है पहले मेंबर के लिए चार सौ बीस रुपये ही रहेगा और दूसरे व्यक्ति के लिए वो दो सौ अस्सी रुपये, तीसरे व्यक्ति के लिए दो सौ पैंतालीस रुपये और चौथे व्यक्ति के लिए दो सौ दस रुपये हो जाएगा। अब साथ में ऑप्शनल कवर भी लिया गया है तो पॉलिसी में उसका प्रीमियम भी ऐड हो जाएगा। फर्स्ट मेंबर के लिए वो रहेगा तेईस रुपये, दूसरे, तीसरे और चौथे मेंबर के केस में ऑप्शनल कवर की कीमत हो जाएगी उन्नीस रुपये। इस ऑप्शनल कवर के प्रीमियम पर भी डिस्काउंट एप्लीकेबल होगा जो कि zero percent, twenty percent, thirty percent और फोर्टी परसेंट की स्लैब में है। उसके बाद जो ऑप्शनल कवर का प्राइस रह जाएगा यानी जो प्रीमियम बचेगा वो है पहले मेंबर के लिए तेईस रुपये, दूसरे के केस में पंद्रह, तीसरे मेंबर के लिए तेरह रुपये और चौथे मेंबर के लिए ग्यारह रुपये। यानी कि अब जो टोटल प्रीमियम बना है ऑप्शनल कवर के साथ, पहले व्यक्ति का बनेगा चार सौ तरतालीस रुपये, दूसरे व्यक्ति का रहेगा दो सौ पचानवे रुपये, तीसरे व्यक्ति के लिए रहेगा दो सौ अट्ठावन रुपये और चौथे व्यक्ति के लिए रहेगा दो सौ इक्कीस रुपये। अब जितनी भी हेल्थ इंश्योरेंस हैं उनके ऊपर अठारह परसेंट का जीएसटी भी लगता है, तो हम यहाँ पर अठारह परसेंट जीएसटी भी इंक्लूड कर देते हैं जो कि फर्स्ट मेंबर के लिए रहेगा अस्सी रुपये, सेकंड मेंबर का प्रीमियम था दो सौ पचानवे रुपये तो अठारह परसेंट जीएसटी लगा के हो गया तिरपन रुपये। इसी तरह जीएसटी जोड़ देते हैं तो थर्ड मेंबर का हो जाएगा छियालीस रुपये और फोर्थ मेंबर का हो जाएगा चालीस रुपये। यानी कि जो अब फाइनल टोटल प्रीमियम इस पॉलिसी का बनेगा फ्लोटर के केस में इन चार मेंबर्स ने जो ली है वो है पाँच सौ तेईस रुपये, तीन सौ अड़तालीस रुपये, तीन सौ पाँच रुपये और दो सौ इकसठ रुपये। यानी कि दो एडल्ट और दो चिल्ड्रन जिनकी उम्र छियालीस साल, तरतालीस साल, दस साल और पाँच साल है, वो यदि इस पॉलिसी को ऑप्शनल कवर के साथ लेते हैं तो उनका टोटल प्रीमियम एक हज़ार चार सौ सैंतीस रुपये बनेगा। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी star health insurance कंपनी के कोरोना कवच पॉलिसी के बारे में। इस पॉलिसी से रिलेटेड अगर आपको कोई सवाल या सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें।